ठीक है, तो क्या होगा, इसका सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रह जाएगा, यानी कि वी एक्स हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में जा रहा होगा। अब क्या होगा, बॉल यहाँ से जा रही है ऊपर की तरफ बढ़ रही है, अब क्या होगा, डाउनवर्ड मोशन होगा। पहले क्या था, अपवर्ड मोशन हो रहा था, अब डाउनवर्ड मोशन चलेगा, ठीक है। तो इस वाले पॉइंट को क्या बोलते हैं हम, मैक्सिमम हाइट बोलते हैं। ऑब्जेक्ट जो है यहाँ तक जाएगा, ये इसकी मैक्सिमम हाइट हो गई, क्या हो गई, मैक्सिमम हाइट। फिर ऑब्जेक्ट क्या होगा, इसके बाद यहाँ पर आएगा, फिर यहाँ आएगा और फिर इस तरह से यहाँ पर पहुंचेगा। तो ये पूरा पाथ जो होगा वो कैसा होगा, पैराबोलिक पाथ होगा। कैसा पाथ होगा, पैराबोलिक पाथ होगा, ठीक है। इसके वेलोसिटी के कंपोनेंट टूटेंगे इसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली, ठीक है। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट को हम किसी एंगल पर प्रोजेक्ट करते हैं तो वो क्या होता है, किस तरह का पाथ बनाता है, पैराबोलिक पाथ बनाता है, ठीक है। दूसरा क्या है, मोशन अंडर ग्रेविटी है। अच्छा, इसमें जो एंगल होगा, एंगल बिटवीन कितना होगा, देखिए जीरो से ग्रेटर देन होगा, यानी कि जीरो से बड़ा, ठीक है, यानी कि large from zero, zero degree and small, यानी कि हमने क्या Displacement Of Projectile निकालना है, ठीक है। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट एक्स डायरेक्शन में कितना हो रहा है, ठीक है, तो हम जानते हैं एक्स डायरेक्शन में जब हम मोशन निकालना है तो इधर एक्सेलरेशन जीरो लेकर चलना है, ठीक। तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा हमारा, u cos theta i cap, और वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, वर्टिकल मोशन की इक्वेशन है, तो वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा हमारा, वाई इक्वल टू हमने ले लिया, हाइट के रेस्पेक्ट में जा रहे हैं ना, तो वाई इक्वल टू हो जाएगा हमारा u y t minus half g t square. ये डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन है ना, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट हम कैसे निकालते हैं, एक्स इक्वल।
हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं motioninaplane का लेक्चर नंबर 4 और इसके अंदर हम पढ़ेंगे Projectile Motion। हमें यहाँ पर दो टाइप्स के Projectile Motion पढ़ने हैं, एक तो ऑब्लिक Projectile Motion और एक Horizontal Projectile Motion। तो देखिए, Projectile Motion समझने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अर्थ के बारे में थोड़ा सा समझना है और फिर इक्वेशन ऑफ मोशन देखनी है, ठीक है। देखिए, Projectile Motion होता क्या है कि अगर हम किसी एक्स वाई प्लेन के अंदर, किसी एक्स वाई प्लेन लें, ये कोई प्लेन है हमारा, और हम यहाँ से किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट करें, हम यहाँ से क्या करें, किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट करना है, ठीक है। सपोज कीजिए आपने यहाँ से you velocity से किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट किया, ठीक है, किस वेलोसिटी से, you velocity से आपने यहाँ से किसी को प्रोजेक्ट किया, ठीक है। तो वो क्या होगा, ऑब्जेक्ट जो है, ठीक है, आपका किस पाथ पर चलेगा, ठीक, तो ऑब्जेक्ट जो है आपका वो इस तरह से मूव करता हुआ इस तरह से जाएगा, एक पैराबोलिक पाथ बनाएगा। कैसा पाथ बनाएगा, पैराबोलिक पाथ बनाएगा। यहाँ से कुछ एंगल हमने ले लिया थीटा, ठीक है, you velocity से हमने इसको प्रोजेक्ट किया है, तो इसका पाथ कैसा होगा, पैराबोलिक पाथ होगा, पैराबोलिक पाथ पे ये चलेगा, ठीक है, यानी कि पैराबोला की इक्वेशन को ये फॉलो करेगा। दूसरी चीज़ क्या है, ये कौन सा एग्जाम्पल है, ये मोशन अंडर ग्रेविटी होता है। क्या होता है ये, motion under gravity, motion under gravity, ठीक है। इसमें दो टाइप्स के मोशन होंगे, एक होगा Horizontal Motion और एक होगा वर्टिकल मोशन। देखिए Horizontal Motion क्या होगा, जो इस तरह से बॉल आगे बढ़ेगी, और वर्टिकल मोशन क्या होगा, जैसे बॉल अप की तरफ जाएगी। जैसे सपोज कीजिए यहाँ पर आपने बॉल अभी क्या है ना प्रोजेक्ट होकर यहाँ पर आई है, तो किस टाइप का मोशन होगा, एक तो ऊपर की तरफ कंपोनेंट जा रहा होगा वेलोसिटी का और एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, ठीक है। यहाँ से हम एक टेंजेंशियल लाइन ड्रॉ कर दें तो यहाँ पर ये कुछ एंगल बनाता हुआ जा रहा होगा, ठीक है। फिर क्या करेगा, ये धीरे धीरे यहाँ पर पहुंचेगा, तो यहाँ भी इसका किस टाइप का मोशन होगा, एक हॉरिजॉन्टल होगा और एक वर्टिकल मोशन होगा, ठीक है।
एक मैक्सिमम हाइट पर जब पहुंचेगा ऑब्जेक्ट, यहाँ पर पहुंच गया, ठीक है, तो क्या होगा, इसका सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रह जाएगा, यानी कि वी एक्स हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट में जा रहा होगा। अब क्या होगा, बॉल यहाँ से जा रही है ऊपर की तरफ बढ़ रही है, अब क्या होगा, डाउनवर्ड मोशन होगा। पहले क्या था, अपवर्ड मोशन हो रहा था, अब डाउनवर्ड मोशन चलेगा, ठीक है। तो इस वाले पॉइंट को क्या बोलते हैं हम, मैक्सिमम हाइट बोलते हैं। ऑब्जेक्ट जो है यहाँ तक जाएगा, ये इसकी मैक्सिमम हाइट हो गई। क्या हो गई, मैक्सिमम हाइट। फिर ऑब्जेक्ट क्या होगा, इसके बाद यहाँ पर आएगा, फिर यहाँ आएगा और फिर इस तरह से यहाँ पर पहुँचेगा। तो ये पूरा पाथ जो होगा वो कैसा होगा, पैराबोलिक पाथ होगा। कैसा पाथ होगा, पैराबोलिक पाथ होगा, ठीक है। इसके वेलोसिटी के कंपोनेंट टूटेंगे इसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकली, ठीक है। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट को हम किसी एंगल पर प्रोजेक्ट करते हैं तो वो क्या होता है, किस तरह का पाथ बनाता है, पैराबोलिक पाथ बनाता है, ठीक है। दूसरा क्या है, ये मोशन अंडर ग्रेविटी है। अच्छा, इसमें जो एंगल होगा, एंगल बिटवीन कितना होगा, देखिए जीरो से ग्रेटर देन होगा, यानी कि जीरो से बड़ा, ठीक है, यानी कि large from zero, zero degree and small from 90 degree, small from 90 degree, ठीक है। यानी कि एंगल कहां पर लाई करेगा, बिटवीन होगा 0 डिग्री एंड 90 डिग्री। देखिए अगर हमने 90 डिग्री पर प्रोजेक्ट किया तो ये क्या है, मोशन अंडर ग्रेविटी है, लेकिन वर्टिकल मोशन है। कैसा मोशन है, वर्टिकल मोशन है। अगर हमने इस तरह से मोशन कर दिया तो ये क्या है, एक्सेलरेटेड, वो हो गया, नमस्कार है, रेक्टिलीनियर मोशन है, यानी कि motion in a one D. यानी कि हमें किस डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में पढ़ना है, टू डायरेक्शन के अंदर हमें मोशन पढ़ना है। यहाँ पर इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट यू एक्स हो जाएगा, ठीक है, ये इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट यू एक्स है, ये इसका वर्टिकल कंपोनेंट यू वाई है, तो ये यू एक्स हो जाएगा, ये यू वाई हो जाएगा, ठीक है। यू वेलोसिटी से ये प्रोजेक्ट किया गया, ठीक है। स्पीड क्या होगी, पूरे मोशन में सेम रहेगी, क्या होगी, पूरे मोशन में सेम रहेगी, ठीक है, यू एक्स यू वाई, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, देखिए Horizontal Motion और एक वर्टिकल मोशन है, ठीक है। तो पूरे Horizontal Motion में एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी रहनी है, जीरो एक्सेलरेशन लेके चलेंगे, ठीक है। और वर्टिकल मोशन में रिटार्डेशन और, अ, क्या नाम है, एक्सेलरेटेड मोशन दोनों हो रहा है, ठीक है। यानी कि अगर हम अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अर्थ के ऊपर की तरफ पुल करते हैं तो क्या होता है, रिटार्डेड होता है, ठीक है। और जब अर्थ उ-, ऑब्जेक्ट को ऊपर से नीचे की तरफ लाते हैं तो क्या होता है, एक्सेलरेटेड मोशन होता है, ठीक। यहाँ पर हमें जी की वैल्यू कितनी लगानी है, जी की वैल्यू हमें माइनस जी लेने लेकर चलनी है, क्योंकि कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका जी कहाँ पर काम करता है, हमेशा नीचे की तरफ होता है, यानी कि किस डायरेक्शन में होता है, जे डायरेक्शन में होता है, नेगेटिव, नेगेटिव वाई कंपोनेंट होता है, ठीक है। अब देखिए, अब हमारी अर्थ जो है घूम भी रही है, ठीक है, अर्थ रोटेट कर रही है, तो इसके ऊपर क्या होगा, ने-, यानी कि रोटेशन का जो इफेक्ट है वो जीरो होना चाहिए, यानी कि क्या होना चाहिए, rotation effect zero, rotation effect of earth earth is negligible, is negligible, ठीक है, ठीक। और दूसरा क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू हमें जी की वैल्यू कितनी लेके चलनी है, 9.8 लेनी है या फिर 10 लेनी है, ठीक साहब, इतना भी समझ में आ गया। अब देखिए जब मोशन आपका पैराबोलिक पाथ बनाया, ठीक है, यानी कि पैराबोला की इक्वेशन को ये फॉलो करना है। एक चीज़ और है जो मेरे दिमाग से स्प्लिट कर रही है, मैं भूल रहा हूँ, ठीक है। देखिए स्पीड क्या होगी पूरे मोशन में सेम रहेगी, वेलोसिटी क्या डायरेक्शन चेंज होने की वजह से वेलोसिटी चेंज होगी, लेकिन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड सेम रहेगा, ठीक है, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड सेम रहेगा। और क्या, हाँ, एयर रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल लेना है आपको, यानी कि एयर रेजिस्टेंस जो है आपका इफेक्ट ऑफ एयर वो क्या लेना पड़ेगा आपको, जीरो या नेग्लिजिबल लेके चलना है, एयर रेजिस्टेंस और नेग्लिजिबल लेके चलना है। अब देखिए ऑब्जेक्ट जो है पैराबोलिक पाथ है आपका, इस तरह से मोशन करता हुआ गया था, ये क्या हो गई इसकी मैक्सिमम हाइट हो गई, ठीक है, यानी कि टॉप पॉइंट पर जब वो पहुंचेगा तो इसकी मैक्सिमम हाइट हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर इसकी क्या होती है, जिस पाथ पर ये जा रहा है कर्व बना के, ये इसकी क्या हो जाएगी, रेंज हो जाएगी, ठीक है। तो हमें इसमें कितने टाइप्स के मोशन पढ़ने हैं, हमें दो टाइप्स के मोशन पढ़ने हैं, ठीक है। किस टाइप्स के, दो टाइप्स के मोशन पढ़ने हैं, एक तो हमें पढ़ना है Horizontal Motion और एक पढ़ना है हमको वर्टिकल मोशन। तो इसमें दो तरह की इक्वेशन लिखनी है हमको, Horizontal Motion और दूसरी हमको क्या लेनी है, यानी कि वर्टिकल मोशन लेना है। क्या लेना है, वर्टिकल मोशन, ठीक है। वर्टिकल मोशन में ए की वैल्यू किसके बराबर रखनी है, जी की, और Horizontal Motion में एक्सेलरेशन क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है साहब। तो v x is equal to कितना हो जाएगा, U x plus A T, ठीक है, ये हो गया आपका एक्सेलरेशन, आप जीरो रख देंगे तो v x is equal to कितना हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। चलो अभी मैं एक्सेलरेशन जीरो बाद में पुट करूंगा। दूसरी इक्वेशन कितनी है आपकी, एच, यानी कि h is equal to U T plus half A T square, चाहे इसको एक्स ले लूँ या वो क्या नाम उसका एच ले लूँ, तो ये you x component हो गया। एक्सेलरेशन एक्स में कितना है, जीरो रहना है, ठीक है। We square यानी कि v x square is equal to कितना हो जाएगा, U x square plus twice a x into x, ठीक है। पूरे मोशन के अंदर Horizontal Motion में एक्सेलरेशन हमें कितना लेना है, जीरो लेना है। तो जैसे ही हम इन इक्वेशन के अंदर एक्सेलरेशन जीरो रखेंगे तो ये इक्वेशन किस तरह से हो जाएंगी, v x is equal to U x, ये वाला term zero, x is equal to कितना हो जाएगा, you x into T, और यहाँ से जब हम रखेंगे तो v x square is equal to U x square मिल रहा है, जो कि हमारे किसके बराबर हो जाएगा, v x is equal to U x. अच्छा, और वर्टिकल मोशन के अंदर क्या करना है आपको, वर्टिकल मोशन में एक्सेलरेशन की वैल्यू जी लेनी है और जी की वैल्यू हमें माइनस में लेके चलनी है, ठीक है। हमेशा चाहे प्लस हो या कुछ भी हो, जी की वैल्यू आपको माइनस रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, अब हमें लिखना है वर्टिकल मोशन में। तो वर्टिकल मोशन के अंदर कौन कौन सी इक्वेशन है, यही इक्वेशन है, यानी कि v y is equal to कितना हो गया, u y plus A T. अब प्लस ए की टी जगह कितना रखोगे, माइनस जी टी, ठीक। तो ये एक्स इज इक्वल टू यानी कि ये कितना हो जाएगा, एच, एच हमारा कितना हो जाएगा, u y into t minus half g t square, ठीक है, ये हो गया। और आपको v x square is equal to कितना रखना है, यानी कि v y square u y square minus twice a y into एच, ठीक है, हाइट के रेस्पेक्ट में लेके चलना है इसको। क्लियर हो गया? ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं वर्टिकल मोशन में वेलोसिटी के कंपोनेंट कितने होंगे। तो देखो, अगर हमने किसी ऑब्जेक्ट को यू वेलोसिटी से प्रोजेक्ट करा है, किस वेलोसिटी से प्रोजेक्ट करा है हमने, यू वेलोसिटी से इसको प्रोजेक्ट कर दिया, ठीक है साहब। यू वेलोसिटी से जैसे ही आपने इसको प्रोजेक्ट किया तो यहाँ पर देखो दो तरीके के कंपोनेंट हो जाएंगे, एक तो एक्स का कंपोनेंट होगा और एक वाई का कंपोनेंट होगा, ठीक है। यहाँ बेस से ये एंगल कितना बनाएगा, थीटा बनाएगा, तो ये आपका कितना हो गया यू एक्स, ठीक है, और ये आपका कितना हो जाएगा यू वाई, यानी कि velocity in X direction is equal to U X और velocity in Y direction is equal to U Y, ठीक है। अब इस वेक्टर को उठा के हम यहाँ पर शिफ्ट कर दें, इस वेक्टर को उठा के हम यहाँ पर शिफ्ट कर दें, तो ये वाला जो होगा हमारा कि ये कितना हो जाएगा, ये वेक्टर हमारा हो जाएगा यू वाई, और यू वाई इजकल टू कितना होता है यू साइन थीटा, और you x is equal to कितना होता है यू कॉस थीटा। तो ये क्या हो गया, हमारे वेलोसिटी के कंपोनेंट हो गए। यहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के कंपोनेंट नहीं करना है क्योंकि वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी है, उसके हम वेक्टर कंपोनेंट कहाँ पर करते हैं, जब इंक्लाइंड पर हम प्रोजेक्ट करते हैं किसी ऑब्जेक्ट को, यानी कि सरफेस हमारा कैसा हो, इंक्लाइंड हो, और फिर हम उस सरफेस से कुछ एंगल थीटा बना के उसको प्रोजेक्ट करेंगे। ठीक साहब, इतना समझ में आ गया जी सर। चलो, यानी कि हमने क्या क्या देख लिया, इक्वेशन ऑफ मोशन देख ली, ऑब्लिक Projectile Motion देखना है अब हमको। अब हम चलते हैं ऑब्लिक Projectile Motion के अंदर, ठीक है। तो ऑब्लिक Projectile Motion के अंदर हम पहले Trajectory Equation फाइंड करेंगे। Trajectory Equation हमारी क्या होती है, जो पाथ हमारा चलते हुए जाएगा उस पाथ की बात हम करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या Displacement है, चलो ठीक है। तो Trajectory Equation हमको पढ़ना है, ठीक है साहब। तो हमने क्या किया, एक्स वाई के कंपोनेंट बना लिए। हमारा जो पाथ है वो इस पैराबोलिक पाथ पर चलेगा, यहां से हम प्रोजेक्ट करेंगे ऑब्जेक्ट को, ठीक, क्लियर हो गया। तो हमने सपोज किया ये हमारा वाई प्लेन था और ये हमारा एक्स है, मतलब एक्स वाई प्लेन है, ठीक। तो यहाँ से अगर हम देखा जाए, हमने क्या करा, यहाँ से किसी ऑब्जेक्ट को हम देखते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, इसका वर्टिकल डायरेक्शन होगा, यानी कि हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हो गया वाई, और यहाँ से कितनी होगी इसकी, कुछ एच हो जाएगी, ठीक है साहब। ये हमारा एच मैक्सिमम हो गया। यहाँ पर आके यू क्या होगा, स्पीड हमारी यहाँ पर जीरो होगी, फिर उसके बाद में फिर चेंज होना स्टार्ट कर देगी, ठीक है साहब। तो हमने क्या करा, ऑब्जेक्ट को थीटा डिग्री एंगल पर प्रोजेक्ट करा है। कितने डिग्री एंगल पर, थीटा डिग्री एंगल पर। तो जैसे ही हम इसको थीटा डिग्री एंगल पर यू वेलोसिटी से प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें दो तरीके का मोशन हो गया, एक तो हो गया Horizontal Motion और एक होगा वर्टिकल मोशन, ठीक। हमने इसके भी कंपोनेंट यहाँ पर ले लिए, ठीक। यहाँ पर हमने इसको दिखा दिया यू एक्स और यहाँ पर हमने दिखा दिया यू वाई, ठीक है साहब। तो ये हमारा कंपोनेंट हो जाते हैं, ठीक है, तो एक तो होगा हमारा Horizontal Motion, इसके अंदर कौन सा मोशन होगा, Horizontal Motion, ठीक है साहब। अब Horizontal Motion में क्या है, ऑब्जेक्ट इस तरह से बढ़ रहा है और इस कंडीशन में यानी कि एक्स डायरेक्शन में एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी होनी है, जीरो होनी है। तो यहाँ पर एक्स इज इक्वल टू कितना हो गया, एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा यानी कि दूरी बराबर चाल गुणा समय, यू एक्स इंटू टी, ठीक है, यू एक्स इंटू टी, यानी कि ऑब्जेक्ट को यहाँ से यहाँ तक जाने में कुछ टी टाइम लगा। हमने क्या करा, यू एक्स इज इक्वल टू हमारा किसके बराबर होता है, यू एक्स इज इक्वल टू होता है हमारा यू कॉस थीटा। एक्स की वैल्यू हमने इसके अंदर पुट करी तो कितनी हो गई, यानी कि u cos theta into T. यहाँ से हम क्या करें, टाइम की इक्वेशन बना लें, तो टी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, x upon u cos theta, ठीक। ये हमारी टाइम की वैल्यू आ गई कि हमने कुछ Horizontal Motion में इतना टाइम चला था जब हमारे कंपोनेंट इस तरह से थे। अच्छा, वर्टिकल मोशन के अंदर क्या होगा साहब, वर्टिकल मोशन कौन सा मोशन चल रहा है अब, वर्टिकल मोशन, ठीक, यानी कि वर्टिकल मोशन में सपोज करो ऑब्जेक्ट हमारा वाई डिस्प्लेस हुआ है, ओरिजिन से वाई डिस्प्लेस हुआ है, ठीक है, तो वर्टिकल मोशन की जो इक्वेशन होगी वो कितनी हो जाएगी, यानी हम जानते हैं y is equal to कितना होगा, velocity in y direction into t minus half g t square, ठीक है। अब क्या करना है हमें, हॉरिजॉन्टल में वेलोसिटी कंपोनेंट इतना होगा यू एक्स कॉस थीटा, तो वर्टिकल में कितना हो जाएगा, यू वाई साइन थीटा हो जाएगा, कितना हो जाएगा, यू वाई साइन थीटा। तो यहाँ पर हमने ले लिया यू वाई साइन थीटा और यू वाई साइन थीटा यानी कि हमारा वर्टिकल में वेलोसिटी कितनी है, u y is equal to u sine theta, ये है हमारी वेलोसिटी। तो वाई इज इक्वल टू कितना हो गया, u sine theta into t, into t, और टी की वैल्यू उठा के हमने ये वाली रख दी, तो कितना हो गया, x upon u cos theta, ठीक है, x upon u cos theta minus half g, और टी की जगह हमने कितना लगा दिया, x upon u cos theta का होल स्क्वायर, ये हमने इसकी वैल्यू पुट कर दी। तो हमें जो इक्वेशन ऑफ ट्राजेक्टरी मिल रही है यानी कि पैराबोलिक पाथ की जो इक्वेशन आएगी वो अब यहाँ से आ जाएगी, ठीक। यू से यू हमारा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। देखिए साहब, यू से यू कैंसिल हो चुका है ना, ठीक है साहब। Sine theta upon cos theta किसके बराबर होता है, टेन थीटा के। तो y इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया यहाँ से, यानी कि ये मिल जाएगा tan theta into x minus, और ये कितना हो जाएगा, g x square upon twice u square cos square theta. ये क्या आ गई हमारी पैराबोलिक पाथ की इक्वेशन आ गई। क्या आ गई, पैराबोलिक पाथ की इक्वेशन आ गई, ठीक है साहब। इक्वेशन कितनी है, ठीक है साहब। अब उसके बाद में चलते हैं हम Displacement of Projectile क्या है, तो हमें समझना है Displacement of Projectile. तो हम बड़ा सा एक बना लेते हैं Displacement of Projectile, ठीक है साहब।
ये हमने कोई एक्स वाई प्लेन ले लिया, ठीक, और हमारा जो है Displacement हमें फाइंड करना है। तो हमारी जो इक्वेशन थी, यानी कि पाथ किस तरह से था, पैराबोलिक पाथ था, इस तरह से पाथ जा रहा है, ठीक है। हमने क्या करा है, ऑब्जेक्ट को यू वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया है यहाँ से, ठीक है, और ये बेस से कितना एंगल है, सपोज किया हमने ये थीटा डिग्री एंगल पर है। तो Displacement of projectile क्या होगा, देखो Displacement क्या होता है, shortest distance between two point, ठीक। सपोज करो देखो ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ पहुंचा है, यहाँ भी पहुंचा है, यहाँ पहुंचेगा, फिर यहाँ पहुंचेगा। हम किसी एक पॉइंट पर अगर इसके बीच में एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाता है, बेस से ये Displacement हो गया। और हम यहीं से दूसरी इक्वेशन लें तो ये हमारा हो गया एक पाथ, एक हमारा ये पाथ हो गया, एक हमारा ये पाथ हो गया। तो इस किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे जब हम निकालते हैं Displacement, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, Displacement of projectile. यानी किसी एक पॉइंट पर ओरिजिन से अगर हम यहाँ से कोई ऑब्जेक्ट रखें और इसको जब ये देखेगा तो हर पाथ पर क्या हो रहा है, Displacement इसका चेंज हो रहा है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, Displacement of projectile बोलते हैं, ठीक है साहब। अब देखिए Displacement of projectile हो गया हमारा, इसको समझते हैं अब ढंग से, ठीक है। सपोज कीजिए हमने इस पॉइंट पी पर Displacement निकालना है, तो हम क्या करेंगे, यहां से जब इसका Displacement निकालेंगे, ठीक है, तो यहां पर जो खड़ा ऑब्जर्वर है इस पॉइंट को देखेगा, ये पॉइंट साल, अ, सपोज करो यहाँ पर Displacement हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो Displacement फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इक्वेशन ऑफ मोशन लगानी है, vector r is equal to x i cap plus y j cap, यानी कि यहाँ पर कुछ एक्स डायरेक्शन भी होगी और कुछ वाई डायरेक्शन भी होगी। अच्छा, Displacement का जो एंगल होगा वो थोड़ा चेंज होगा। सपोज किया हमने यहाँ पर Displacement का एंगल फाई है हमारा, कितना है, फाई, यही तो होगा ना बेस से Displacement. तो देखिए Displacement जैसे जैसे पाथ बढ़ रहा है एंगल चेंज हो रहा है, ठीक है साहब। Displacement of projectile निकालना है, तो देखिए ऑब्जेक्ट हमारा किस टाइप का मोशन कर रहा होगा, एक तो इस डायरेक्शन में जा रहे होगा, किस डायरेक्शन में जा रहे होगा हमारा ऑब्जेक्ट, इस डायरेक्शन में भी जा रहा है, ठीक। दूसरा हमारा किस डायरेक्शन में जा रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक। अब हमने क्या करा, इससे एक टेंजेंट लाइन ड्रॉ कर दी, तो यहाँ पर ये कुछ एंगल भी बना रहे होगा, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा Displacement एंगल अल्फा, ठीक है, वो वेलोसिटी का एंगल अल्फा। तो हमारी ये क्या होगी, वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन, यानी कि वी एक्स इजकल टू कितना हो गया, वी कॉस थीटा, और वी वाई इजकल टू कितना हो जाएगा हमारा, वी साइन थीटा। यानी कि ये हमारी क्या हो गई, वेलोसिटी की इक्वेशन हो गई, ठीक है साहब। यानी कि हमने क्या Displacement of projectile निकालना है, ठीक है। अच्छा, Displacement एक्स डायरेक्शन में कितना हो रहा है, ठीक है सर, तो हम जानते हैं एक्स डायरेक्शन में जब हम मोशन निकालना है तो इधर एक्सेलरेशन जीरो लेके चलना है, ठीक। तो एक्स इजकल टू कितना हो जाएगा हमारा, यू कॉस थीटा, आई कैप। और y is equal to कितना हो जाएगा, वर्टिकल मोशन की इक्वेशन है तो y is equal to कितना हो जाएगा हमारा, y is equal to हमने ले लिया, हाइट के रेस्पेक्ट में जा रहे हैं ना, तो y is equal to हो जाएगा हमारा u y t minus half g t square. ये Displacement की इक्वेशन है ना, ठीक है। और Displacement हम कैसे निकालते हैं, x is equal to u cos theta into t, तो यहाँ पर एक टी और आना है, ठीक है, ये हो गया हमारा। अब ये आई कैप डायरेक्शन में और ये कितना है जे कैप डायरेक्शन में, ठीक है साहब, Displacement of projectile हो गया, ठीक है, ये हमारी Projectile की इक्वेशन हो गई, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसका मैग्नीट्यूड निकालना है, क्या निकालना है, मैग्नीट्यूड क्या है Displacement का, अगर ये हमारा Displacement r है तो, ठीक है, तो मैग्नीट्यूड निकालने के लिए क्या करते हैं, मॉड लगा देते हैं, और जैसे ही हम मॉड लगाएँगे तो इसका कितना हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा हमारा u cos theta t का whole square plus u sine theta, u y की जगह मैं अब साइन थीटा रख रहा हूँ, u y sine theta into t minus half g t का, जी टी स्क्वायर का होल स्क्वायर लगेगा, ठीक। तो क्या होगा, यहाँ से इक्वेशन हमारी, अब होल स्क्वायर इसका खोलेंगे तो ये हो जाएगा u square t square cos square theta plus यहाँ पर कितना हो जाएगा u square sine square theta into t square minus, यानी कि प्लस हो जाएगा हमारा, ये कितना हो जाएगा जी स्क्वायर टी की पावर फोर अपॉन फोर माइनस, ठीक है, ट्वाइस ए बी, यानी कि टू यू कितना हो रहा है हमारा, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, बड़ी इक्वेशन है ये, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ कितना हो जाएगा हमारा टू यू, यानी टू से टू कैंसिल हो गया, यानी कि g t, g t cube, u g t cube हो गया, और ये कितना हो गया हमारा साइन थीटा, ठीक है। हम जानते हैं यू स्क्वायर टी स्क्वायर, यहाँ पर हमारा ये बच रहा है और cos square theta plus sine square theta हो जाएगा, तो cos square theta plus sine square theta equal to कितना होता है, वन होता है, ठीक है साहब। तो अब हमारी जो इक्वेशन हो जाएगी वो किस तरह से हो जाएगी, यानी कि u square t square plus g square t की पावर फोर अपॉन फोर माइनस ये कितना हो गया हमारा u g t cube sine theta upon four. ये क्या हो गया हमारा Displacement of projectile हो गया। क्या हो गया, Displacement of projectile का मैग्नीट्यूड आ गया। अच्छा, डायरेक्शन अगर निकालनी हो तो डायरेक्शन हम क्या करते हैं, टेन फाइव लगाएँगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ से डायरेक्शन निकालना है ना, तो टेन फाइव इजकल टू कितना हो जाएगा, tan theta is equal to perpendicular upon base, ठीक है, यानी कि ये हो जाएगा हमारा वाई डायरेक्शन में Displacement, तो हमारा वाई डायरेक्शन में कितना है, ये है, ठीक है, यानी कि u sine theta minus half g t square, half g t square upon नीचे के में कितना बचने वाला है हमारा u cos theta into t, यानी कि यहाँ पर टी और लगाओ, u cos theta into t. ये हो गया हमारा Displacement, यानी कि डायरेक्शन ऑफ Displacement. क्या हो जाता है हमारा ये डायरेक्शन ऑफ Displacement, ठीक है साहब।
डायरेक्शन ऑफ displacement, ठीक है साहब, यानी कि Displacement of Projectile हमारा हो गया। अब चलते हैं हम Velocity of Projectile। तो देखिए Velocity of Projectile पढ़ने के लिए भी हमको क्या करना पड़ेगा, एक हम एक्स वाई प्लेन बना लेते हैं नॉर्मल सा, ठीक है। पाथ हमारा कैसा होगा, पैराबोलिक होगा, इस तरह से चलेगा, ठीक है। तो वेलोसिटी क्या होगी, किसी भी पॉइंट पर निकाल लो, मान लो यहाँ पर निकाल लें, ठीक है। तो velocity in Y direction, velocity in X direction, और ये कितना हो जाएगा, वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन। यहाँ पर क्या होगा, एक लाइन ड्रॉ कर दी, ये हमारा क्या हो गया, अल्फा हो गया। तो किसी भी पॉइंट पर हम यहाँ भी निकाल सकते हैं वेलोसिटी, यहाँ भी निकाल सकते हैं। तो इक्वेशन ऑफ वेलोसिटी कितनी होती है प्लेन के अंदर, vector v is equal to U x, यानी कि वी एक्स ले लो या यू एस ले लो, कोई सा भी ले सकते हैं, यानी कि V x I cap plus V Y J cap, ठीक है। अब वेलोसिटी की इक्वेशन क्या होती है, वेलोसिटी की इक्वेशन हम जानते हैं v is equal to U Y minus G T, ठीक है, यानी कि वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन, ठीक है, इससे निकाल सकते हैं, और दूसरा इससे निकाल सकते हैं V Y square is equal to U Y square minus two G Y, ठीक है, टू जी एच ले लें या वाई ले लें, जो भी हमें लेके चलना है वो हम इसका ले सकते हैं, ठीक है साहब। अब क्या करना है हमें, इनकी वैल्यू उठा के इसके अंदर, और वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन, तो वी एक्स इजकल टू कितना हो जाएगा, वी कॉस थीटा। या फिर हम क्या करें, इस वाली इक्वेशन का differentiate with respect to time कर देंगे, तब भी हमें वही चीज़ मिल जाएगी, ठीक है साहब। तो हमें क्या करना है, वेलोसिटी इन अ वाई डायरेक्शन लेना है, तो एक्स डायरेक्शन में कितनी है, V cos theta I cap, ठीक है। किसी एक इक्वेशन को उठा लें, इसको उठा लेते हैं, चलो, तो ये कितना हो जाएगा, v sine theta minus G T. देखिए ये वी साइन थीटा कैसे आया, मैंने यू वाई के कंपोनेंट तोड़े हैं ना, यानी कि वेलोसिटी हमारी क्या हो जाएगी, अगर ये वी वेलोसिटी से जा रहा है तो यहाँ पर कितना होगा, वी कॉस थीटा, अगर बेस से हमने थीटा ये बनाया है तो ये कितना हो जाएगा, वी साइन थीटा, ठीक है। तो अब वर्टिकल कंपोनेंट हो गया और ये हो गया हमारा जे कैप। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट इसका मैग्नीट्यूड निकालना है, तो मैग्नीट्यूड के लिए क्या करेंगे, हम मॉड लगा देंगे, यानी कि मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। तो मैग्नीट्यूड जैसे ही फाइंड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा, वी कॉस थीटा का whole square plus V sine theta minus G T का होल स्क्वायर, ठीक है साहब। ये हमारा कितना हो गया, ये हमारा हो गया, इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो V square cos square theta plus V square sine square theta, इस पूरे टर्म का होल स्क्वायर खोलना है तो कितना हो जाएगा, G square T square minus twice U यानी twice V G T sine theta. ये क्या हो गया हमारा मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी आ गया। क्या आ गया, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी। डायरेक्शन निकालनी है तो हम क्या करेंगे, डायरेक्शन टेन अल्फा, ठीक है, टेन अल्फा यहाँ से निकालेंगे, ठीक है। टेन अल्फा इजकल टू कितना होता है, V Y upon V X, मतलब यहाँ पर निकालनी है, ठीक है साहब। तो देखिए सपोज कीजिए कि वेलोसिटी आपकी किस डायरेक्शन में जा रही थी, वेलोसिटी आपकी वाई डायरेक्शन में, वेलोसिटी आपकी एक्स डायरेक्शन में, और यहाँ पर जो पाथ था हमारा वो इस तरह से जा रहा था। तो हमने क्या करा, एक टेंजेंट लाइन इसके ऊपर ड्रॉ कर दी, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये अल्फा हो गया, ये कितना हो गया, वी एक्स डायरेक्शन हो गया, और ये कितना हो गया, वी वाई। जब इस कंपोनेंट को इधर की तरफ शिफ्ट करेंगे जब इस कंपोनेंट को हम इधर की तरफ शिफ्ट कर देते हैं तो ये हमारा क्या बताने लगता है, वी वाई बताने लगता है, ठीक है। और जानते हैं हम टेन अल्फा इज इक्वल टू कितना होता है, tan alpha is equal to V Y upon V X, ठीक है साहब। वी वाई हमारा कितना है वाई डायरेक्शन में, यानी कि V sine theta minus G T upon कितना हो गया आपका, यानी कि नीचे हो जाएगा वी कॉस थीटा, ठीक है। तो ये आपका क्या आ गया, टेन अल्फा आ गया, डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी या इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी भी इसको बोलते हैं। डायरेक्शन आपको निकालनी है, ठीक है साहब। अब जरा चलते हैं, अरे टाइम कितना हुआ है, रुको एक मिनट, Velocity of projectile, ठीक। अब हमें निकालना है Flight Time, ठीक है। देखिए Flight Time क्या होता है, ठीक है, यानी कि ये हमने एक्स वाई प्लेन ले लिया और इस एक्स वाई प्लेन के अंदर ऑब्जेक्ट जब मूव करके, ठीक है, ए ओरिजिन से किसी पाथ की तरफ जाएगा, ठीक है, यानी कि ऑब्जेक्ट हमारा मूव कर रहा है यहाँ से, यू वेलोसिटी से आपने इसको प्रोजेक्ट कर दिया, तो देखो एक टाइम तो उसका होगा टी वन, यहाँ से यहाँ तक एक मैक्सिमम हाइट तक जाएगा वो, किस हाइट तक जाएगा, मैक्सिमम हाइट, और मैक्सिमम हाइट पे टाइम हमने ले लिया कितना, टी वन, ठीक। उसके बाद में ऑब्जेक्ट क्या करेगा, फिर डाउन आएगा, इस तरह से पैराबोलिक पाथ बनाएगा। ये इसकी क्या हो गई, मैक्सिमम हाइट। देखिए ओ से पॉइंट पी तक जाने में जो टाइम लगा उसको वो टी वन होगा, और पी से क्यू तक आने में जो टाइम लगा वो टी टू होगा। तो Flight Time कितना हो जाएगा, T is equal to T one plus T two. यहाँ पर देखिए क्या होगा, यहाँ पर हमको एक्स उसका एयर रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल लेंगे। जब एयर रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल ले लेंगे तो टी वन की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, टी टू के इक्वल हो जाएगी। किसके इक्वल हो गई, टी वन की वैल्यू टी टू के इक्वल हो गई। और वो कब होगी, जब एयर रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल होगा। तो ये कितना हो गया, टी प्लस टी, यानी कि कितना हो जाएगा आपका टू टी। तो ये हो गया आपका Flight Time की इक्वेशन हो गई, ठीक है। अब हमें इस टी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। देखिए जिस टाइम में वो ऊपर जाएगा उसी टाइम में वो नीचे आएगा, तो आने जाने का टाइम कैसा है, बराबर है। क्या है, आने जाने का टाइम बराबर है साहब, ठीक है। तो हम जानते हैं v is equal to U minus G T. देखिए टाइम जो लग रहा है वो किस में लग रहा है, वाई डायरेक्शन की तरफ जा रहा है, यानी कि ऊपर जाने में टाइम फिर नीचे आने में टाइम, ठीक है साहब। तो कितना हो जाएगा हमारा टी, तो यानी कि टॉप पर वेलोसिटी कितनी होती है, यहाँ पर हम वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी कितनी ले लेते हैं, जीरो, और यू हमारा किसके बराबर हो गया। अब वेलोसिटी किस डायरेक्शन में बढ़ रही है, यानी कि ऑब्जेक्ट जो इस डायरेक्शन में जा रहा है ना, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, ठीक है साहब, और एक वर्टिकल डायरेक्शन में जा रहा है, दो तरीके से। तो Flight Time क्या है, ऊपर ले जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, यू वाई लेंगे, इसको क्या लेंगे, यू वाई, यानी कि मो-, वर्टिकल मोशन लेके चल रहे हैं। कौन सा लेके चल रहा है, वर्टिकल Motion, ठीक है साहब। वर्टिकल मोशन यानी कि यू वाई कितना होता है, u sine theta minus g t, ठीक है। इसको इधर लिया है तो कितना हो गया, u sine theta is equal to g t. तो यहाँ से टी की वैल्यू हमको कितनी मिल जाएगी, टी की वैल्यू मिल गई हमको u sine theta upon g. देखिए ये टाइम ऑफ एसेंट है, अब टाइम ऑफ डिसेंट क्या होगा, बराबर होगा, क्योंकि एयर रेजिस्टेंस हमें क्या लेना है, नेग्लिजिबल लेके चलना है, ठीक है साहब। तो इसकी इक्वेशन उठा के हम क्या करें, इसमें रख दें, तो टी इजकल टू कितना हो जाएगा, टू टी, टी की वैल्यू जो आई है तो कितना हो गया, two u sine theta upon g. देखिए ये Flight Time हो गया हमारा, क्या हो गया, Flight Time. अब Flight Time t equal to कितना होता है, टू यू साइन थीटा किस डायरेक्शन में, यू वाई अपॉन जी। तो हम टाइम की या Flight Time को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं। एक इक्वेशन हमारी ये हो गई और एक इक्वेशन हमारी ये हो गई। अच्छा एक चीज़ और होती है, कंप्लीमेंट्री एंगल होता है कुछ, ठीक है। कंप्लीमेंट्री एंगल में देखिए हम हर चीज़ में कंप्लीमेंट्री एंगल लेके चलेंगे। अब यहाँ से हमने थीटा लिया, ठीक, ये क्या था इसका फेंकने का जो टाइम था यहाँ से, ये कितना है, थीटा डिग्री एंगल बना रहा है। तो यहाँ से जो टाइम होगा उसको हम क्या बोलते हैं, 90 माइनस थीटा हो जाएगा ना, क्योंकि ये पूरा 90 माइनस थीटा है, इसको हमें कंप्लीमेंट्री एंगल लेके चलना है, ठीक है। यानी कि for complementary angle, for complementary angle. अच्छा कंप्लीमेंट्री एंगल के लिए टाइम जब लेंगे तो टी इक्वल टू कितना हो गया, two u sine theta upon g. यहाँ पर कंप्लीमेंट्री एंगल लगाना है, तो कंप्लीमेंट्री एंगल जो होगा वो हमारा कितना हो जाएगा, यानी कि अब इस थीटा को चेंज कर देंगे हम किसमें, 90 माइनस थीटा में। तो टी यानी कि अगर हम चाहें तो इसको ले लें टी वन और इसको ले लें टी टू, या कोई भी बात नहीं, two u sine 90 minus theta. तो साइन 90 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, कॉस थीटा के, तो कितना हो जाएगा, two u cos theta upon g, ठीक। तो अगर हम देखो सप्लीमेंट्री को यानी कि एक को टी वन लेके चले, सपोज करो टी वन की वैल्यू आपकी कितनी है, two u sine theta upon g. तो कंप्लीमेंट्री की एंगल क्या ले लिया हमने, टाइम टी टू, यानी कंप्लीमेंट्री टाइम कितना आ रहा है हमारा, two u cos theta upon g, ठीक है। यानी कि ये क्या हो गया हमारा कंप्लीमेंट्री टाइम की नहीं हो गया, यानी कि कंप्लीमेंट्री एंगल की नहीं हो गया। यहाँ से हम दो चीज़ें बना सकते हैं, देखिए केस वन ले लें, केस वन यानी कि T one into T two कर दें, क्या कर दें, T one into T two, तो हमको क्या वैल्यू मिलने वाली है, ठीक है साहब। तो हमने जैसे ही T one is equal to क्या करा, T one into T two करा, तो ये कितना होगा, two u sine theta into two u cos theta upon, नीचे कितना मिल जाएगा आपको, जी स्क्वायर, ठीक है। और हम जानते हैं यहाँ से एक इक्वेशन ले लें तो ये हो गया हमारा यू स्क्वायर और two sine theta cos theta किसके इक्वल हो गया, sine two theta upon जी स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पर कितना बचेगा, एक टू बचेगा, ठीक है साहब। अब हमारी रेंज की वैल्यू जब आएगी तब हम इसमें निकाल लेंगे, ठीक है साहब। तो रेंज की वैल्यू हमारी जो होती है वो होती है यू कॉस थीटा, ठीक है, और two u sine theta upon g. तो रेंज हमारा कितना हो जाएगा, u square cos theta sine theta upon g. तो इसको इतना भी लिख सकते हैं u square sine two theta upon g, यानी कि यहाँ पर रह जाएगा टू अपॉन जी, और ये हमारा हो गया u square sine two theta upon g, ठीक है। इसकी जगह हम कितना लिख सकते हैं, u square sine square theta ओ sine two theta upon g, ये रेंज के बराबर हो जाता है। यानी कि अगर time T one T two जब लेंगे तो टू आर अपॉन जी, ये कब होगा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में टाइम जो है और, ए, अपना एंगल वाला टाइम जो है उसका मल्टीप्लिकेशन किसके बराबर हो जाता है, टू आर अपॉन जी के। अच्छा, डिवाइडेशन करें जब हम इसका केस टू, तो डिवाइडेशन हमने जब किया इसका तो T one upon T two मिल गया। क्या मिल गया, T one upon T two हमको करना है। तो टी वन हमारा कितना है, two u sine theta upon g, और टी टू हमारा कितना है, two u cos theta upon g. G से जी, टू यू से टू you cut गया, तो ये किसके बराबर हो गया, यानी कि T one upon T two अगर हम लेंगे तो T one upon T two की वैल्यू किसके बराबर आ रही है, यानी कि यू से यू कटा है, sine theta upon cos theta, sine theta upon cos theta, यानी कि T one upon T two किसके बराबर होता है, टेन थीटा के, ठीक है। यानी कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो इस तरह से जा रहा है, पैराबोलिक पाथ बना रहा है, ठीक है। तो यहाँ से जो एंगल हमारा टेन थीटा है तो बिल्कुल इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि इसका मतलब है T one upon T two का जब हम रेशियो लेंगे तो वो किसकी इक्वल हो जाएगा, एंगल प्रोजेक्टेड वाले के इक्वल, इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं, तो देखो यहाँ पर मैंने क्या है ना, रेंज का फॉर्मूला लिख दिया है जी, और रेंज में अभी आगे प्रूफ कराऊंगा, ठीक है। चलो, यानी कि आपका है Height Of Projectile, क्या है अब, Height Of Projectile, ठीक है। यानी कि आपको एक्स वाई प्लेन के अंदर क्या निकालना है, हाइट निकालनी है, ठीक। तो हमने क्या किया, एक मिनट रुको, Height Of Projectile हमको फाइंड करनी है साहब। चलो, ऑब्जेक्ट हमारा थीटा डिग्री एंगल से जब हमने प्रोजेक्ट किया तो इस तरह से पाथ बनाएगा, ठीक है साहब, पाथ बनाएगा। और इस पाथ की जो इक्वेशन होगी, यहाँ से हमने क्या करा, थीटा डिग्री एंगल से इसको प्रोजेक्ट किया है साहब लोग, थीटा डिग्री एंगल से यू वेलोसिटी है। तो हमें इस मैक्सिमम हाइट यहाँ पर जब ये पहुंचेगा इसकी वैल्यू फाइंड करनी है हमको, क्या, मैक्सिमम हाइट। और मैक्सिमम हाइट हमारी किसके बराबर होती है, मैक्सिमम हाइट हमारी ये रही, ठीक, ये हमारा एच है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ देखो, हाइट की जो इक्वेशन आप निकाल रहे हैं, ठीक है, वो कौन से मोशन में आ रही है, वर्टिकल मोशन में आ रही है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर कौन सा मोशन आना है, वर्टिकल मोशन। तो वर्टिकल मोशन में जब हम हाइट निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएंगे, यानी कि वी वाई का square is equal to U Y का square minus two G H. Maximum height है इसलिए हम कैपिटल एच ले लेते हैं। हमने यहाँ से यहाँ तक की सपोज कर ली, हाइट कितनी है हमारी, एच है, मैक्सिमम हाइट, ठीक है साहब। टॉप पर वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो होगी, ठीक है, और यू वाई इक्वल टू किसके होगा, यू साइन थीटा के, ठीक है साहब। तो ये कितना हो जाएगा, यानी भी यहाँ तो जीरो हो गया और यहाँ पर हो गया यू साइन थीटा का whole square minus two G H. तो यहाँ से हमारी हाइट की इक्वेशन कितनी मिली, U square sine square theta minus two G H is equal to zero. इसको इधर उधर लेके चलेंगे तो एच इक्वल टू हमारा कितना हो जाएगा, U square sine square theta upon G, ठीक। अच्छा, मैक्सिमम हाइट कब निकल सकती है, तो मैक्सिमम हाइट क्या होगा, जैसे जैसे हम एंगल को बढ़ाएंगे, यानी कि वर्टिकल पे सबसे ज़्यादा हाइट जाएगी। अगर हम थीटा की वैल्यू 90 डिग्री कर दें तो हमारा क्या मिल जाएगा, एच मैक्सिमम मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, एच मैक्सिमम। और यू स्क्वायर कितना होता है, साइन स्क्वायर 90 अपॉन नीचे टू जी है, क्या है नीचे टू जी, तो ये कितना हो जाएगा टू जी, यानी कि हमारी एच मैक्सिमम कितनी आ गई, U square sine square, वो साइन स्क्वायर तो कैंसिल हो गया, एच मैक्सिमम हमारा आ गया U square upon two G, ये हाइट आ गई हमारी मैक्सिमम पे। अच्छा, कंप्लीमेंट्री एंगल लेंगे तो ठीक है, यानी कि हाइट की इक्वेशन कितनी है हमारी, H is equal to U square sine square theta upon T two G, यानी कि for complementary angle, complementary angle. तो देखिए कंप्लीमेंट्री एंगल के लिए हम क्या करेंगे, यू स्क्वायर, ठीक है, sine square 90 minus theta upon two G, ठीक है, तो एच इक्वल टू कितना हो जाएगा, U square cos square theta upon two G. इसको ले लिया हमने एच टू, ठीक है, और उसको ले लिया हमने एच वन, ठीक है, क्लियर हो गया। चलो अगले पे चलते हैं हम, Range Of Projectile. तो देखिए Range Of Projectile क्या चीज़ होती है कि हमने किसी ऑब्जेक्ट को प्रोजेक्ट किया, ठीक, इस तरह से वो पैराबोलिक पाथ बनाते हुए जाएगा। तो रेंज क्या होती है, मैक्सिमम रेंज वो है जहाँ पर ऑब्जेक्ट जाकर पुल करेगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इस वाले को हमने पॉइंट ले लिया पी, तो ये हमारा क्या है, मैक्सिमम रेंज है। क्या है, मैक्सिमम रेंज, ठीक। अच्छा, रेंज होती क्या है, तो रेंज होती है हमारी यू एक्स इंटू टी, यानी कि velocity in a X direction और टाइम फ्लाइट, ठीक है, क्योंकि पूरा टाइम यहाँ से यहाँ तक लगेगा, ये तो टाइम हो गया, और रेंज हमारी इस एक्स डायरेक्शन में जा रही है, तो यू एक्स इक्वल टू कितना होता है हमारा, यू कॉस थीटा, और टी इक्वल टू कितना होता है, टू यू Sine theta upon g. तो ये कितना हो गया, U square sine two theta upon g, क्योंकि साइन थीटा कॉस थीटा यानी कि two sine theta cos theta किसके बराबर होता है, साइन टू थीटा के। अच्छा, सेम एंगल प्रोजेक्शन क्या होगा, ठीक है, तो सेम एंगल प्रोजेक्शन होगा अगर देखिए सेम रेंज कब मिलेगी दो एंगलों के ऊपर, हम यहाँ से ले लें 90 माइनस थीटा कर दें, ठीक है। सपोज करा हमने पहली बार में 20 डिग्री एंगल पर फेंका है, कितने डिग्री एंगल पर फेंका है, 20 डिग्री पर, तो रेंज अब जो सेम रेंज मिलेगी वो कहाँ पर मिलेगी, 90 माइनस 20। तो 90 माइनस 20 करेंगे तो कितना हो गया, 70 डिग्री पर सेम एंगल प्रोजेक्शन होगा। यानी कि अगर हम यहाँ पर बना लें एक छोटा सा, चलो सेम एंगल प्रोजेक्शन, ठीक है, देखिए हमने किसी ऑब्जेक्ट को जो प्रोजेक्ट करा है वो 20 डिग्री एंगल पर करा है, कितने डिग्री एंगल पर, 20 डिग्री पर, और इसके बाद जो सेम रेंज मिलनी है वो हमें कहाँ मिलेगी, 70 डिग्री एंगल पर। तो यहाँ पर हमारा 20 हो गया और यहाँ पर बचा कितना, 20 माइनस सेवेंटी, तो सेम एंगल कहाँ पर मिलेगा, यानी कि जो रेंज 20 डिग्री पर होगी वही रेंज कितनी होगी, 70 डिग्री पर सेम होगी, ठीक है। तो हमारी जो प्रोजेक्शन है, यानी कि ये जो प्रोजेक्ट होगा ऑब्जेक्ट, ये 20 डिग्री पर यहाँ पर प्रोजेक्ट होगा तो भी सेम रेंज निकालेगा, और ये 70 डिग्री पर होगा तो यहाँ से कितना हो गया, 70 डिग्री एंगल पर ये सेम रेंज। अगर हम 30 डिग्री पर फेंकेंगे, फेंकेंगे तो कितने डिग्री पर मिलेगा, 60 डिग्री पर। ये हमारी होती है सेम रेंज प्रोजेक्शन, ठीक है। चलो इसके बाद हम चलते हैं, क्या है हमारा Horizontal projectile एट हाइट। चलो एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ये if projectile at velocity 10 metre per second, तो आपको फाइंड करना है Flight Time, रेंज और हाइट फाइंड करनी है। जी की वैल्यू आपको क्या लगानी है, 10, ठीक है साहब। तो देखो सबसे पहली चीज़, पहला हमको क्या फाइंड करना है, रेंज। तो रेंज इक्वल टू कितना होता है, U square sine two theta upon g, यही होता है ना रेंज का फॉर्मूला, अभी तो निकाला था, कहाँ गया range, U square sine two theta upon g, यही है यू स्क्वायर साइन, अरे ये तो रेंज वो हो गया, ठीक है, sine two theta upon g, ठीक है साहब। यानी कि हमें क्या निकालना है, formula, formula R square, U की वैल्यू हमारी कितनी है, 10 का स्क्वायर, साइन टू थीटा की जगह कितना लगाना है, two into thirty upon g की वैल्यू कितनी लेनी है, 10, तो एक ऊपर कितना हो गया 100, और ये कितना हो गया हमारा साइन सिक्सटी अपॉन टेन, जीरो से जीरो कैंसिल करेंगे, साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, under root three upon two, ठीक है। आर इक्वल टू कितना हो गया, ten into under root three upon two, two five जा टेन, तो रेंज इक्वल टू कितना हो गया, फाइव अंडर रूट थ्री हो गया। आर की वैल्यू कितनी आ गई, five under root three metre. Clear हो गया, यानी कि हमने रेंज फाइंड कर ली। दूसरा हमको क्या फाइंड करना है, टाइम फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, टाइम।
ठीक है, दूसरा हमारा क्या है, टाइम फाइंड करना है, Flight Time. ठीक है, और Flight Time की इक्वेशन कितनी होती है, T is equal to two U sine theta upon G. ठीक है, अब इसमें दो चीज़ें और फाइंड कर सकते हो, एंगल मतलब टाइम ऑफ एसेंट और टाइम ऑफ डिसेंट। जब time of descent time of ascent के बराबर होता ही है, टाइम ऑफ एसेंट के, तो हमें टाइम निकालना है। ठीक है साहब, अब हम जानते हैं Flight Time, यू हमारा कितने डिग्री एंगल पर प्रोजेक्ट हुआ था, 20 डिग्री एंगल, वो 30 डिग्री एंगल पर। कितने डिग्री एंगल पर, 30 डिग्री एंगल पर ऑब्जेक्ट को हमने प्रोजेक्ट किया था। और यू हमारा कितना था, यू था हमारा 10 मीटर पर सेकेंड, यू 10 है ना, 10 मीटर पर सेकेंड। और जी की वैल्यू हमें कितनी लेनी है, जी की वैल्यू हमें 10 लेनी है। तो टी टू यू इंटू कितना हो गया 10, और यहाँ पर हम कितना लगाएंगे साइन 30 अपॉन जी, जी की वैल्यू हमने लगी थी 10, 10 से 10 कैंसिल हो गया, तो ये कितना हो गया 2, साइन 30 की वैल्यू कितनी होती है वन अपॉन टू, टू से टू कैंसिल हो गया, यानी टी इजकल टू कितना हो गया 1 सेकेंड। यानी कि पूरे एक सेकेंड में वो क्या करेगा, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है पूरे एक सेकेंड में अपना पूरा Flight Time कर लेगा। ठीक है, तो टाइम ऑफ एसेंट कितना हो गया हमारा T one is equal to T two. ठीक है, यानी कि अगर हम टाइम ऑफ एसेंट निकालें तो टू टी हो गया, और ये कितना हो गया वन अपॉन टू, तो टी इजकल टू कितना हो गया पॉइंट फाइव सेकेंड। यानी कि T one point five second में तो वो ऊपर जाएगा यहाँ पर, और पॉइंट फाइव सेकेंड आने में नीचे आने में लगाएगा, तो कितना हो गया point five second, point five second, यानी कि कुल मिला के एक सेकंड उसको पूरा पाथ कवर करने में लग जाएगा। हाइट निकालनी है, यानी कि ऑब्जेक्ट जो हमारा कितनी हाइट पर जाएगा। ठीक, तो एच इजकल टू कितना होता है U square sine square theta upon two G. ठीक है साहब, यू कितना लगाना है हमें 10 का स्क्वायर, साइन स्क्वायर 30 ले लेना है अपॉन टू इंटू जी की वैल्यू कितनी लगानी है 10, तो 10 कितना हो गया स्क्वायर हो गया, और साइन स्क्वायर 30 कितना हो गया वन अपॉन टू का स्क्वायर हो गया, तो ये कितना हो गया टू इंटू टेन, टेन से टेन कैंसिल हो गया, टू फाइव जा टेन हो गया। ठीक है, तो ये कितना हो गया five into one upon four हो गया, यानी कि five upon four metre height पर वो जाएगा। और अगर कैंसिल करना चाहें तो फोर वन जा फोर हो गया, ठीक है, और पॉइंट हटाया तो फोर टू जा एट हो गया, और फोर फाइव जा ट्वेंटी हो गया, यानी कि one point two five metre height पर ऑब्जेक्ट जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं Horizontal Projectile Motion की। तो देखिए Horizontal Projectile Motion में भी हमें सेम चीज़ें निकालनी है। Horizontal Projectile Motion यानी कि Horizontal Projectile एट हाइट। ठीक, देखो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हॉरिजॉन्टली फेंकना है, हाई, किसी हाइट से ऑब्जेक्ट को हम हॉरिजॉन्टली फेंकेंगे। ठीक साहब, तो हमने क्या किया, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रख लिया। ठीक, इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो होगी। अब इस ऑब्जेक्ट को हम यू वेलोसिटी से सीधा सीधा प्रोजेक्ट करेंगे, ना ऊपर ना नीचे, सीधा सीधा। तो ये क्या करेगा, कुछ दूर यू से जाने के बाद में इसका पाथ कैसा हो जाएगा, पैराबोलिक हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, पैराबोलिक पाथ पर वो चलने लगेगा साहब।
और नीचे ले लो, यहाँ पर वो चलेगा, ठीक है। तो हमने सपोज कर लिया ये इसकी हाइट हो जाएगी, एच हाइट पर ये है, ठीक। तो हम क्या करेंगे, अगर हमें यहाँ पर कोई Displacement निकालना हो, Displacement Of Projectile निकालना हो किसी पॉइंट पर, तो हम यहाँ पर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहली चीज़ के अंदर क्या निकालेंगे, Equation of trajectory, Equation of path निकालेंगे, ठीक। तो इक्वेशन ऑफ पाथ, सारा का सारा मोशन इसमें कैसा हो रहा है, वर्टिकल मोशन होगा, ठीक है। इक्वेशन ऑफ पाथ निकालेंगे, फिर हम क्या निकालेंगे इसके अंदर, Displacement Of Projectile निकालेंगे, Displacement Of Projectile, ठीक। फिर उसके बाद में क्या निकालेंगे, Velocity of Projectile, Velocity of Projectile भी निकालेंगे, ठीक। फिर हम क्या निकालेंगे इसके अंदर, हाइट निकालेंगे, क्या निकालेंगे, Height Of Projectile. फिर पांचवा क्या निकालेंगे, टाइम निकालेंगे, क्या, टाइम। और सिक्स हम क्या निकालेंगे, इसकी रेंज निकालेंगे, क्या निकालेंगे, Range Of Projectile. तो हम चलते हैं इक्वेशन ऑफ पाथ के ऊपर, किस पे, इक्वेशन ऑफ पाथ, यानी कि पाथ की इक्वेशन इसके अंदर कितनी होनी है। तो हमने क्या करा, किसी ऑब्जेक्ट को u वेलोसिटी से हाइट से प्रोजेक्ट किया, तो वो क्या करेगा, कुछ दूर इससे चलने के बाद में वो इस तरह से गिरना स्टार्ट कर देगा, ठीक। यानी कि सपोज किया ये इसका वाई डायरेक्शन है, ठीक है। तो हम जानते हैं इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर कितनी होगी, ज़ीरो होगी, यानी कि u हमारा कितना है, ज़ीरो है, ठीक साहब, u हमारा ज़ीरो है, u हमारा ज़ीरो है। तो हम क्या करें, y is equal to U T minus half G T square हमने इसके अंदर लगा दिया। इनिशियल वेलोसिटी टॉप पर कितनी थी, ज़ीरो थी, माइनस हाफ जी ऐसी रहने दिया, ठीक है, और टी स्क्वायर हमने ले लिया। तो y is equal to हमको कितना मिल गया, minus half G T square. बेटा यहाँ पर एक चीज़ देखना, माइनस आ रहा है तो माइनस साइन ये इंडिकेट कर रहा है कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसका Displacement हो रहा है, ठीक है। चाहे हम माइनस को छोड़ दें या फिर लिखा रहने दें, यही इसका डेविएशन भी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, डेविएशन ऑफ पाथ भी हो गया ये डेविएशन, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो ये तो हमारा वर्टिकल मोशन था, कौन सा, वर्टिकल। अब हमको क्या निकालना है, Horizontal motion. तो सपोज करो हॉरिजॉन्टल में भी कुछ दूर चला होगा, ठीक है। तो हम जानते हैं x is equal to कितना होता है, u इंटू टी। अच्छा, Horizontal motion में कंपोनेंट तो डिवाइड होने नहीं है यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से t की इक्वेशन बना लें। तो t is equal to कितना हो गया, x अपॉन यू, यानी कि Displacement is equal to कितना हो गया, वेलोसिटी इंटू टाइम, यानी कि दूरी बराबर कितना हो चुका, चाल गुणा समय। इस t की वैल्यू उठा के इसके अंदर पुट करेंगे वन टू, ठीक है। इक्वेशन वन और टू से हमको क्या मिलने वाला है, इक्वेशन वन और टू से हमें कुछ मिलेगा। तो y is equal to कितना हो गया, माइनस हाफ जी, t की जगह हमें कितना लगा दिया, x square upon U square. तो ये क्या हो गई, इसकी पाथ की इक्वेशन हो गई। किसकी हो गई इसकी? पाथ की इक्वेशन। दूसरी चीज़ हमें क्या निकालना है? Displacement Of projectile. क्या निकालना है? Displacement Of projectile. ठीक है साहब। तो हमने यहाँ से कुछ एच हाइट पर रखा था ऑब्जेक्ट को और इस तरह से जाना था वो, ठीक है, यानी कि यू वेलोसिटी से हमने क्या किया, उसको यहाँ से प्रोजेक्ट किया है, ठीक। किस वेलोसिटी से? यानी कि ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ रखा हुआ है, यू वेलोसिटी से हम इसको प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो वो इस तरह से चल रहा होगा। अच्छा, किसी पॉइंट पर चाहे यहाँ निकालें यहाँ निकालें, तो ये क्या हो जाता है हमारा Displacement Of projectile. ऑब्जर्वर कहाँ होगा जो डिस्प्लेस करेगा? यहाँ से दिखेगा इसको, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या होगा, कुछ एंगल वेंगल बनाएगा, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर क्या होगा, अब वेलोसिटी इसकी एक्स डायरेक्शन में भी जा रही होगी और वेलोसिटी इसकी वाई डायरेक्शन में भी जा रही होगी। यहाँ से क्या करा हमने, एक टेंजेंट लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक। तो ये एंगल कितना बना लेगा यहाँ से, मान लो थीटा बना लिया या अल्फा जो भी बनाना है, तो ये क्या हो जाएगी हमारी वेलोसिटी इन एक्स और ये कितना हो जाएगा वेलोसिटी इन वाई, क्योंकि वाई डायरेक्शन नेगेटिव में आ रहा है तो डिस्प्लेसमेंट इसका कहाँ होगा, नेगेटिव डायरेक्शन में होगा। कहाँ पर होगा इसका डिस्प्लेसमेंट, नेगेटिव डायरेक्शन में होगा भाई साहब। हाँ अब सही बना, ठीक है। चलो, Displacement Of projectile निकालना है तो इक्वेशन ऑफ मोशन कितनी होती है, X I cap plus Y J cap. अच्छा साहब, एक्स में कितना डिस्प्लेस हुआ था, एक्स में, तो ये इसका एक्स डिस्प्लेसमेंट है ना, तो एक्स इजकल टू कितना होगा, यू इंटू टी, तो ये कितना हो गया आपका U T I cap plus half G T square J cap, ठीक है साहब। ये होगा हमारा डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन। अब इसका हमें मैग्नीट्यूड निकालना है, क्या निकालना है, मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको ये कर देंगे, यानी कि यू टी का whole square plus half G T का, जी टी स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा हमारा U square T square plus G square T की पावर फोर अपॉन फोर। ये क्या हो गया, मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट हो गया। क्या हो गया, मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट। और चाहें तो हम यहाँ से एक इक्वेशन और लगा लें, V square is equal to U square plus two G H, ये होती है हमारी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर यू को जीरो कर लेंगे, तो वी इक्वल टू कितना हो गया, under root two G H. तो ये तो वेलोसिटी की नहीं आएगी, ठीक है, चलो वेलोसिटी की नहीं आएगी, ठीक, इसको छोड़ते हैं, ठीक। अब हमें क्या निकालना है, डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट। तो डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट हमने लिया थीटा, यहाँ से थीटा एंगल बना रहा है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन हो जाएगी, ठीक है। तो V Y upon V X हो जाएगा, यानी कि half G T square upon U T. T से टी एक कैंसिल कर लें तो tan theta is equal to आपको कितना मिल गया, G T by twice U, यानी कि थीटा इज इक्वल टू कैसे निकाला जा सकता है, tan inverse G T upon टू यू से निकाल देंगे। अच्छा, Velocity of projectile निकालना है तो हम क्या करें, इसी इक्वेशन को वन ले लें, ठीक है, और differentiate with respect to T कर दें, differentiate with respect to T. तो जैसे ही हम differentiate with respect to T करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, D R upon D T is equal to, यहाँ पर कितना हो जाएगा, D U upon D T I cap, ठीक है साहब, D U upon D T I cap, ठीक है साहब, और ये हो गया हमारा D U upon D T, तो ये एक्सेलेरेशन आ जाएगा। रुको, वेलोसिटी की हम इक्वेशन जानते हैं क्या होती है, ठीक है, इसको हटाते हैं, यानी कि वेलोसिटी लेना है हमको, ठीक। तो v is equal to कितना हो गया, v x I cap plus v y J cap. जानते हैं वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन में कितनी है, ठीक है, तो वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन में हमारी ये होगी, यानी कि वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन लेना है वी वाई, तो ये वी वाई, ठीक है, तो वेलोसिटी अगर हम जहाँ से ना चाहें तो वहाँ से भी ले सकते हैं, v is equal to U minus G T, ठीक है, वाई डायरेक्शन में है और एक्स डायरेक्शन में ये हो गई, जी डायरेक्शन में हो गया, यानी कि डिफरेंशिएट करके हमारा यही मिल जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी वेलोसिटी। और अगर हमें इसका मैग्नीट्यूड निकालना है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, तो हम क्या करेंगे, U square plus G T का स्क्वायर, ठीक है, और ये हमारा कितना हो जाएगा, minus twice U G T. Direction निकालनी है तो डायरेक्शन हम क्या करेंगे, टेन अल्फा या टेन थीटा जो भी लिए, तो कितना हो जाएगा, जी टी अपॉन यू हो जाएगा। और दूसरी इक्वेशन अगर हम लगाना चाहें तो v square is equal to U square minus two G H भी लगा सकते हैं, ठीक। अब चलते हैं, हमारा क्या है, वेलोसिटी देख ली, Displacement देख लिया, Velocity of projectile, हाइट देखेंगे, ठीक है साहब, height of projectile, height of projectile, ठीक है साहब, हमें Height Of Projectile इसकी फाइंड करनी है। जरा टाइम देख लें कितना हुआ, दस है अभी तो। चलो Height Of Projectile, देखिए Height Of Projectile फाइंड करने के लिए क्या करना है, हम जानते हैं ऑब्जेक्ट को हम यहाँ से तो फेंक रहे हैं, इस तरह से वो जा रहा है नीचे की तरफ, कुछ एक्स डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक। तो एच इज इक्वल टू कितना होता है, U T minus half G T square. तो हम यहाँ से इसकी एच कैलकुलेट कर देंगे, कितनी हो जाएगी, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो हाफ जी टी स्क्वायर के बराबर हो जाएगी, प्लस रख के निकाल ले रहे हैं। तो ये हो गई हमारी Height Of Projectile. और अगर दूसरी तरीके से निकालना चाहें तो v square is equal to U square plus two G H, U zero करेंगे एक बार तो वी स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा, टू जी और एच। ये हो गई हमारी Height Of Projectile की दो इक्वेशन हो गई, ठीक है। अब हमसे क्या कहता है, हाइट हो गया हमारा, Flight Time निकालना है, क्या निकालना है, Flight Time. तो देखिए इसी इक्वेशन का हम इस्तेमाल करेंगे, इस वाली का, ठीक है। तो Flight Time के लिए हम क्या करेंगे, Flight Time, Flight Time के लिए क्या करेंगे, जो ये हो जाएगा हमारा two H upon G is equal to T square. तो टी हम जब निकालेंगे तो यहाँ से कितना हो जाएगा, under root two H upon G. ये हो गया हमारा Flight Time. अब हमसे कह रहा है Range Of Projectile भी निकाल दो, क्या, Range Of Projectile, Range Of projectile. तो जब हमें इसकी रेंज निकालनी है तो हम जानते हैं आर is equal to कितना होता है, यू इंटू टी, यानी कि रेंज क्या है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन और टाइम, ठीक। तो आर is equal to कितना हो जाएगा, यू, और टी की वैल्यू अभी हमने निकाली थी तो कितना हो गया, ट्वाइस एच अपॉन जी, यानी कि एक आर की वैल्यू मिल गई हमको, दूसरा टाइम की वैल्यू मिल गई, और हमको क्या मिल गया, टी मिल गया, एच मिल गया, आर मिल गया, ठीक। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, क्वेश्चन हमारा कहाँ है, हमारा ओ, कहाँ भाई, अरे पहले पे चले गए, ठीक है, ये रहा क्वेश्चन हमारा, ठीक है। हमने क्या करा कि एक ऑब्जेक्ट लिया, उसको 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से फेंका है। तो हमें सबसे पहले इसका निकालना है टाइम फ्लाइट। क्या निकालना है, टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक। दूसरा हमको क्या निकालना है, इसकी हाइट भी निकालनी है, ठीक है। और चाहे तो हम H E I G H T हो गया, और तीसरा हमें क्या निकालना है, रेंज निकालना है, ठीक है साहब। यानी कि ये हाइट भी हमको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। किस पाथ पर यहाँ पर जा रहा है कि हमें रेंज भी निकालनी है। तो टी इजकल टू हम जानते हैं कितना होता है, पहले हाइट निकाल लें तभी हम रेंज और वो सब निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हाइट निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, हाइट। तो टू एच इजकल टू कितना होता है हमारा, अभी हमने निकाला था हाइट इजकल टू, ठीक है। यानी कि यू टी किस मीटर, कितनी स्पीड से फेंका था इसको, 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से फेंका है। टाइम ऑफ फ्लाइट भी हमको कैलकुलेट करना है, तो रेंज हमारी हो गई, चलो क्या निकाला था हमने अभी टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला, यहाँ पर निकाला रेंज, और कहाँ गई, चलो यानी कि हमें Flight Time निकालना है। तो Flight Time हमारा कितना होता है, T is equal to under root twice H upon G, ठीक है। ये हमारा Flight Time होता है, और यू हमारा, तो हमें एच की वैल्यू ज़रूर निकालनी पड़ेगी। तो एच हम कैसे निकालें, यू हमारा 10 दिया हुआ है, इक्वेशन ऑफ मोशन लगाते हैं तो V square is equal to U square plus two G H, ठीक है। यानी कि अगर एक वेलोसिटी को हम जीरो ले लें तो नहीं ले सकते, तो एक काम करते हैं हम यहाँ पर एच की वैल्यू और दे देते हैं, ठीक है। सपोज करो ये 10 मीटर हाइट पर था, तो अब यहाँ से ये हाइट कैंसिल कर दो, ठीक। क्या निकालना है हमको, रेंज और रेंज निकालनी है और Flight Time निकालना है, ठीक है साहब। तो रेंज यानी कि Flight Time हमारा कितना हो जाएगा अब, T is equal to under root two, H की वैल्यू हमें कितनी लगानी है 10, और जी की वैल्यू हमारी कितनी है 10 ले लेते हैं, तो 10 इंटू टेन कितना हो गया, T is equal to under root two second लगेगा। रेंज निकालनी है तो रेंज इज इक्वल टू कितना होता है, यू अंडर रूट कितना, ट्वाइस एच अपॉन जी, और ट्वाइस एच अपॉन जी की वैल्यू अभी हमने कैलकुलेट करी है, तो यू कितना था 20, और ये हमारा कितना हो गया अंडर रूट टू, तो रेंज हमारी कितनी हो गई 20 अंडर रूट टू मीटर, ठीक। टाइम हमारा कितना हो गया, दो अंडर रूट दो सेकेंड। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जो होगा हमारा motioninaplane पे सर्कुलर मोशन में, ठीक है।